हेलो स्टूडेंट्स, मैं रोहिणी Organizational Behaviour में आप लोग को लास्ट वीडियो में इंटरपर्सनल कॉन्फ्लिक्ट्स मतलब टाइप्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स पढ़ाया था। फर्स्ट पढ़ा चुकी हूँ मैं इंटरपर्सनल कॉन्फ्लिक्ट्स। आज हम लोग पढ़ेंगे इंटरपर्सनल कॉन्फ्लिक्ट्स। अब आपका है इंटरपर्सनल क्या था, पहले इंटरपर्सनल डिस्कस एक बार फिर से रिवीजन करा दे रही हूँ मैं कि जैसे इंटरपर्सनल में आपका क्या हो जाएगा कि हम इमोशनली किसी से अगर कॉन्फ्लिक्ट्स हो जाते हैं, मतलब उसमें दो लोगों को इन्वॉल्व होना ज़रूरी है। अगर मुझे किसी से प्रॉब्लम हो रही है, किसी की बात मुझे बुरी लग रही है, तो कॉन्फ्लिक्ट ऑब्वियसली वहाँ पे अराइज होगा। तो ये आपको हो जाएगा इंटरपर्सनल। अब हम बात करेंगे इंट्रापर्सनल कॉन्फ्लिक्ट्स। इंट्रापर्सनल मतलब कि खुद से ही लड़ना, खुद से ही कॉन्फ्लिक्ट्स अराइज करना, मतलब इंट्रापर्सनल। कि अगर जैसे मान लीजिए आपने अपनी फैमिली में किसी को भी प्रॉमिस कर दिया है कि आप सिगरेट नहीं पियोगे, लेकिन अगर कभी मन भी करता है आपका सिगरेट पीने का तो आप ये सोचते हो कि नहीं मैंने किसी को प्रॉमिस किया है, तो फिर आप नहीं पीते हो। तो ये आप यहाँ पर किससे लड़ रहे हो, खुद से लड़ रहे हो। तो इसको हम क्या कहेंगे, इंट्रापर्सनल कॉन्फ्लिक्ट्स कहेंगे। अब इसमें आपके दो टाइप्स हम डिस्कस करेंगे। एक हो जाएगा आपका goal conflicts, second one role conflicts. अब इसमें क्या है आपका कि गोल कॉन्फ्लिक्ट्स में अगर हम कोई एग्जांपल ले लें तो गोल कॉन्फ्लिक्ट्स में क्या हो सकता है, गोल मतलब क्या होता है, एम होता है, ठीक है, ये मतलब कि लक्ष्य होता है। अब इसमें यह है कि गोल कॉन्फ्लिक्ट्स में जैसे अगर मान लीजिए कोई स्टूडेंट है और वो मतलब एक टारगेट करता है कि मुझे इस सेमेस्टर में अपने बोर्ड एग्जाम में मुझे नाइन्टी परसेंट परसेंटेज लेके आना है, बट अगर किसी भी कारणवश कोई भी उसका रीजन हो सकता है, अगर वो नाइन्टी नहीं आता है, एट्टी या सेवेंटी परसेंट आता है, तो वो काफ़ी मतलब कि अपसेट हो जाता है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे भी वो खुद से ही लड़ता है, खुद से ही कॉन्फ्लिक्ट अराइज होता है। तो ये किसका एग्जाम्पल ये हो जाएगा, गोल कॉन्फ्लिक्ट का, कि उसने जो भी गोल सोचा था कि मुझे इतना आना चाहिए परसेंटेज, उतना वो नहीं अचीव कर पाया, इसलिए यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, कॉन्फ्लिक्ट अराइज होगा। तो ये किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, गोल कॉन्फ्लिक्ट का। अब इसमें नेक्स्ट है आपका रोल कॉन्फ्लिक्ट्स। अब रोल कॉन्फ्लिक्ट्स में क्या है कि मान लीजिए किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर जैसे कोई एम्प्लॉय है, उसको सबसे ज़्यादा नॉलेज है अगर मान लीजिए मार्केटिंग का, और उसको काम जो दे दिया गया है प्रोडक्शन का, ठीक है, मतलब मार्केटिंग भी करना है उसको प्लस प्रोडक्शन भी करना है, तो ऑब्वियसली अगर उसको नॉलेज ज़्यादा है मार्केटिंग में तो प्रोडक्शन वो सही से करेगा नहीं, ठीक है। मतलब ये बोल सकते हैं कि एक इंसान को कई तरह का काम, कई तरह का रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी गई है, तो वहां पे क्या अराइज होगा आपका, कॉन्फ्लिक्ट्स अराइज होगा।
ठीक है? तो इसमें हम ये कह सकते हैं कि अगर इसको दूर करना है तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयर को अपने एम्प्लॉय को उसके टैलेंट के अकॉर्डिंग उसको कोई भी प्रोजेक्ट या कोई भी वर्क देना चाहिए, जिससे वहाँ पे आपका जो भी कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है वो आपका कम हो सके। अब नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे। मैंने आप लोगों को कॉजेज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स पढ़ा दिया है, वही आप लोगों का सोर्सेज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स हो जाएगा, क्योंकि सिलेबस में आपके सोर्सेज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स दिया है, तो आप उसको एक बार नोट डाउन या स्लैश करके लिख लीजिएगा कि जो कॉजेज है वही आपका सोर्सेज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स है, कि मतलब कि कॉन्फ्लिक्ट्स के क्या कारण है या कॉन्फ्लिक्ट्स का सोर्स क्या है, तो दोनों एक ही चीज़ है। तो हम ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे ग्राइवेंस। अब यह आपका है नेक्स्ट ग्राइवेंस। ग्राइवेंस मतलब होता है आपका शिकायत या कंप्लेन, ठीक है। जैसे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर किसी भी एम्प्लॉय को किसी से भी अगर कोई प्रॉब्लम है, वो एम्प्लॉयर से प्रॉब्लम है या उसके अपने कलीग से प्रॉब्लम है, तो वो क्या करेगा, अपनी ग्राइवेंस दूर करने के लिए किसी न किसी तरीके से वो आ, किसी से डिस्कस करेगा या अपने जो भी उसका एम्प्लॉयर है उससे वो डिस्कस करेगा, अपने बॉस से या उसका जो भी सुपीरियर है उससे वो बात करेगा कि उसकी जो भी प्रॉब्लम है वो जल्द से जल्द उसकी दूर की जाए। तो अगर हम इसकी प्रॉपर डेफिनेशन लिखना चाहें तो हम इसमें ये लिख सकते हैं कि a grievance is a formal complaint that is raised by an employee towards an employer within the workplace. अब इसका हम हिंदी एक बार समझ लेते हैं कि ग्राइवेंस, ग्राइवेंस मतलब कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है, आपकी जो भी शिकायत है, is a formal complain, complain मतलब एक ऐसा फॉर्मल कंप्लेन होता है that is raised by an, मतलब एक एम्प्लॉय के द्वारा रेज किसके लिए तरफ, किसके साइड से, अरे किसके लिए, एम्प्लॉयर के लिए, विद इन द जिस भी वर्क प्लेस में या जिस भी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में वो आपका वर्क कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका प्रॉपर डेफिनेशन हो गया। तो यहाँ पे जो भी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जो भी, अब उसकी बहुत तरीके से कंप्लेन हो सकती है, उसकी सैलरी से रिलेटेड कंप्लेन हो सकती है कि उसकी सैलरी टाइम पे नहीं मिल रही है, या ये भी हो सकता है कि आ, मतलब कि उसके पास जितना टैलेंट है उसके हिसाब से वो सैलरी नहीं मिल रही है। तो इसमें हम क्या करेंगे कि जो भी उसके मतलब कि कॉजेज रहेंगे उसको आ, मतलब वो दूर करने की कोशिश करेगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कॉजेज ऑफ ग्राइवेंस। तो तब तक के लिए धन्यवाद।